तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको OMR Sheet kaise भरनी है आपको अपने एग्ज़ाम में। आपका कोई भी एग्ज़ाम हो, सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। आपका चाहे polytechnic का हो, चाहे आपका जो भी, चाहे आपका बीएड का एग्ज़ाम हो, चाहे जो भी एग्ज़ाम हो, सब में जिसमें जिसमें आपकी OMR Sheet भरनी होती है, सबके लिए ये वीडियो है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। और ये भी आपको बताऊंगा कौन कौन सी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है जिससे कि यहाँ पर आपके यहाँ पर मूल्यांकन कॉपी का हो सके। यदि आप ये चीज़ें ध्यान नहीं रखेंगे तो आपकी जो OMR Sheet है वह चेक नहीं की जाएगी, क्योंकि आपको पता है मशीन के द्वारा चेक होती है, मैनुअली चेक नहीं की जाती। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मेरा नाम अनिल और आप देख रहे हैं Anil Study Centre. चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। और आपको बताना चाहूँगा, यदि आप polytechnic की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको पूरी तैयारी करा दी गई है, जाके एक बार चैनल पर चेक कीजिए। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले ये आपको आंसर शीट मिलेगा और यहाँ देखिए ऊपर ही लिखा हुआ है केवल काले और नीले बॉल पॉइंट पेन, जो आपका बॉल पॉइंट पेन है उसी से यहाँ पर आपको भरना है। आपका केवल आपका काला और नीला पेन ही चलेगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा है कि जैसे कि जिन जिन अभ्यर्थियों की उत्तर पत्रिका पर नाम, अनुक्रमांक, हस्ताक्षर, टेस्ट फॉर्म संख्या, टिकट संख्या, बाएं हाथ के अंगूठे का निशान, आपको बाएं हाथ का लगाना है, लेफ्ट हैंड का अंगूठे का निशान नहीं भरे होंगे तो उन्हें जांचा नहीं जाएगा। तो ये अभी से आप क्लियर कर लीजिए और मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको भरना है। तो ये चीज़ें आपको इतनी ध्यान रखनी है। अब यहाँ पर देखिए, ये आपका साइड वन है, साइड टू भी अभी आपको दिखाऊंगा जहाँ पर आपको आंसर जो टिक लगाने होते हैं। तो यहाँ पर देखिए, उत्तर पत्रिका के साइड वन में दिए गए स्थान पर अपने हस्ताक्षर तथा बाएं हाथ के अंगूठे का निशान करना सुनिश्चित करें। ऐसा नहीं करने पर आपकी उत्तर जो पत्रिका है उसका मूल्यांकन नहीं होगा। और उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, मशीन द्वारा OMR Sheet उत्तर पत्रिका में कोडबद्ध सूचना पढ़ी जाएगी। आवेदन पत्र में दी गई कोई भी कोड या सूचना की तुलना में अधूरी अथवा भिन्न सूचना होने की स्थिति में आपको शून्य अंक दिया जाएगा। अब देखिए आगे है, अपना उत्तर काले या नीले बॉल पॉइंट पेन से गोले को पूरी तरह काला करके ही दिखाएं। अभी आपको बताऊंगा कैसे। तो यहाँ पर देखिए साइड वन में जो बात की गई है, यहाँ पर आपको अपना हस्ताक्षर और बाएं हाथ का अंगूठा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना नाम लिखना है। जैसे कि मैं अपना नाम यहाँ पर लिख देता हूँ ANIL KUSHWAHA। तो यहाँ पर आपको अपना नाम लिख देना है काले या नीले पेन से। ओके गाइस, अब देखिए लिखा हुआ है, मैं प्रमाणित करता हूं कि मैं वही व्यक्ति हूं जिसका नाम अनुक्रमांक इस पत्रिका पर लिखा है। तो यहाँ पर देखिए आपको सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, उम्मीदवार के हस्ताक्षर कर देने हैं। तो यहाँ पर आपको अपना हस्ताक्षर दे देना है।
यहाँ पर आपको अपना हस्ताक्षर दे देना है। एंड इसके बाद यहाँ पर आपको left hand thumb impression of the candidate, मतलब कि यहाँ पर आपको अपना जो आपका लेफ्ट हैंड है, बायां हाथ है, उसका यहाँ पर आपको क्या लगाना है, यहाँ पर अंगूठा लगाना है। तो वहाँ पर देखिए वो इंक लेकर आएंगे, बस उसको आपको यहाँ पर ऐसे लगा देना होगा, तब यहाँ पर आपका ये थंब इम्प्रेशन आ जाएगा। इधर जो आपका वहाँ पर निरीक्षक होगा, जो आपका एग्ज़ाम के सेंटर में जो आपकी क्लास में टीचर होंगे, उनका यहाँ पर पूरा नाम लिखना होगा, वो खुद लिखेंगे और वो अपना यहाँ पर अपना हस्ताक्षर करेंगे। और यहाँ पर देखिए अपना नाम यहाँ पर भी आप लिख दीजिएगा ANIL KUSHWAHA. ओके, तो इतना आपको साइड वन में ये चीज़ें आपकी क्लियर हो गई, ये आपको ज़रूर करके रखनी है। ये आपकी हो गई साइड वन की चीज़ें, तो ये आपको ज़रूर इतनी चीज़ें पूरी पूरी कर लेनी है। और यदि आप ये नाम नहीं लिखेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, सिर्फ आपको यहाँ पर अपना हस्ताक्षर और यहाँ पर आपको थंब इम्प्रेशन लगा देना है। ओके, चलिए अब हम लोग चलते हैं यहाँ पर साइड टू की ओर। तो इसी में देखिए मैंने साइड टू यहीं पर इसको यहाँ पर इसका जो प्रिंट आउट निकलवाया हुआ है और आपको जो साइड टू मिलेगा वो आपको दूसरे पृष्ठ पर मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है किसी भी विवरण की गलत कोडिंग वाली उत्तर पत्रिका का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। ये आपका साइड टू है। तो यहाँ पर देखिए आपको अपना नाम लिखना है, तो देखिए लिख देता हूँ मैं अपना नाम ANIL KUSHWAHA। आप हिंदी में भी लिख सकते हैं, यदि हिंदी में नहीं लिखते तो आप अंग्रेजी में भी किसी एक में भी आप लिख सकते हैं। तो मैंने ये ANIL KUSHWAHA लिख दिया। अब यहाँ पर देखिए इससे आपको कोई मतलब नहीं, इधर है टेस्ट फॉर्म नंबर, तो वहाँ पर जो आपको पेपर मिलेगा उसमें आपका एक नंबर लिखा होगा, तो वो आपको भरना होगा। जैसे मान लीजिए आपका उसमें एक, तो इसको आपको पूरी तरह, अब यहाँ पर यही चीज़ दोस्तों आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको पूरी तरह आपको लाल या नीले, सॉरी गाइस नीले या काले पेन से आपको पूरा ब्लैक करना है। आपको देखिए अभी मैं आपको बताऊंगा आपको कौन सी गलती नहीं करनी। जैसे मान लीजिए हमारा यहाँ पर जो टेस्ट फॉर्म संख्या है एक दो पाँच पी जीरो है, तो मान लीजिए हम ये, ये है तो एक हो गया। अब यहाँ पर देखिए अब आपको ये दो लगाना है, इस वाली लाइन में नहीं लगाना, आपको दूसरी वाली लाइन में दो लगाना है, इस वाली लाइन में आपको दो लगाना है। आगे है तीन, तो तीन आपको इस वाले पे नहीं, इस वाले पे लगाना है आपको, जो तीसरे नंबर पे तीन लिखा हुआ है। फिर आगे है पाँच, तो पाँच आपको इस वाले पे नहीं लगाना, आपका इधर देखिए पाँच होगा कहीं, तो ये, ये देखिए इधर कहीं होगा, ये देखिए जैसे कि यहाँ पर मतलब कि उसी हिसाब से दिया होता है, मैंने यहाँ पर अलग लिख लिया है। मान लीजिए आपका पी है यहाँ पर, तो आप यहाँ पर पी लगा देंगे। फिर आगे मान लीजिए आपका ये हम इधर थोड़ा करेक्शन कर देते हैं, इधर हमने मान लिया आपका पी हो गया, इधर मान लेते हैं आपका एम है, तो यहाँ पर देखिए अब मान लीजिए आगे वाला एम है तो एम वाले को यहाँ पर लगाना होगा। फिर मान लीजिए आगे आपका कुछ भी एक है, जीरो है तो जीरो है, तो यहाँ पर आपको लिख देना ऐसे। तो इस तरह दोस्तों आपको ये लगाने होते हैं और पूरी तरह इसको आपको गोल गोल करके ब्लैक कर देना है। अब देखिए आगे टिकट संख्या मान लीजिए कुछ भी है आपकी तीन चार और उसके बाद यहाँ पर आगे पाँच चार पाँच तीन और तीन, मान लीजिए ये आपकी टिकट संख्या है। और देखिए इनको ऊपर लिख भी देना है, जो मैं जो आपने इधर टिक लगाया, जैसे कि इधर आपने ऊपर एक लगाया, दो लगाया, फिर तीन लगाया, फिर इधर आपका क्या था, इधर आपका के था, फिर आपका एम था, फिर आपका ये जीरो था। तो इस तरह आपको ऊपर लिख भी देना है। इधर वही मैंने किया, देखिए पूरा पूरा आपको गोल कर देना है, पूरा ब्लैक आपको पूरी तरह आपको ब्लैक कर देना है। अब देखिए जैसे कि इधर था हमारा तीन था, फिर उसके बाद ये आपका चार था, फिर ये आपका पाँच था, फिर ये आपका चार था, फिर आपका पाँच था, फिर आपका ये क्या था, इधर आपका तीन तीन, ये ऊपर आपको लिख भी देना है। अब यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर डालना होता है। तो मान लीजिए कुछ भी हमारा रोल नंबर है चार तीन पाँच छः सात आठ नौ एक तीन जीरो, मान लीजिए ये हमारा रोल नंबर है। अब चार के सामने आपको चार लिख देना है, चार वाले पे टिक करना है, तीन के सामने तीन वाले पे टिक करना है, पाँच के सामने पाँच वाले पे आपको यहाँ इधर टिक लगाना है, छः के सामने छः वाले पे टिक लगाना है, पूरी तरह आपको गोल कर देना है, ब्लैक कर देना है। सात के सामने सात वाले को आपको पूरा ब्लैक कर देना है, आठ वाले के सामने आपको आठ वाले को पूरा ब्लैक कर देना है, नौ वाले के सामने नौ वाले को पूरा ब्लैक कर देना है, और यहाँ पर इधर एक के सामने एक वाले को ब्लैक कर देना है, इधर आपका तीन वाले के सामने आपका तीन को ब्लैक कर देना है, और इधर आपका जीरो के सामने ये आपको जीरो वाला ब्लैक कर देना है। तो इस तरह दोस्तों ये आपको जो बेसिक डिटेल होती है वह आपको फिलअप करनी होगी। देखिए चार के सामने चार, तीन के सामने तीन, पाँच के सामने पाँच, छः के सामने छः, आठ के सामने सात के सामने सात, आठ के सामने आठ, नौ के सामने नौ, एक के सामने एक, तीन के सामने तीन, तीन और जीरो के सामने जीरो। इस तरह आपको मैच भी कर लेना है। तो इतनी चीज़ क्लियर हुई। अब बात आती है आंसर देने की। देखिए यहाँ पर आपकी 200 नंबर वाली ये आपकी OMR Sheet है। आपके जो एग्ज़ाम में यदि आप polytechnic का एग्ज़ाम देंगे तो आपके सिर्फ 100 क्वेश्चन आते हैं, तो कुल मिला के आपको यहाँ तक 100 क्वेश्चन तक वाली मिलेगी। तो जिस हिसाब से आपकी होगी, तो मैंने ये O M R sheet आपको सिर्फ बताने के लिए निकलवाई हुई थी। देखिए मान लीजिए आपका विकल्प, आपका क्वेश्चन नंबर एक है, उसमें आपका विकल्प सी राइट है, तो आपको यहाँ पर सी पर इस तरह आपको कर देना है, आपको पूरा गोल गोल इस तरह कर देना है। अब मान लीजिए आपने ये गलत कर दिया, आपके अकॉर्डिंग होना चाहिए था बी और आपने लगा दिया सी, तो यहाँ पर अब आप इसमें कुछ नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते। मान लीजिए आपने इधर पहले बी सी लगा दिया और आप सोच रहे हैं कि हमारा विकल्प ए राइट होना चाहिए था, तो आपकी इस तरह की जो यहाँ OMR Sheet में जो आपका ये वाला क्वेश्चन होगा उसका यहाँ पर नंबर क्या होगा, काउंट नहीं होगा, उसको गलत साबित कर दिया जाएगा और आपकी माइनस मार्किंग भी कर दी जाएगी। तो ये चीज़ क्लियर हो गई। अब आगे देखिए, यदि आप इस तरह टिक लगा देंगे तब भी आपका ये मान्य नहीं होगा। यदि आप सोच रहे हैं कि इस तरह टिक लगा दें, गोल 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 बना है, इस पर टिक लगा दें, तब भी आपका ये मान्य नहीं होगा। अब चलते हैं, जैसे कि मान लीजिए पाँचवा क्वेश्चन है, पाँचवें में आपका ए नंबर सही है, तो यहाँ पर आपको इस तरह ए कर देना है।
जो भी आपका सही हो बस उसको पूरी तरह गोल कर देना है, ब्लैक कर देना है और आगे उसमें कोई भी छेड़खानी नहीं करनी। यदि आप इस पर कुछ इस तरह टिक, कुछ इस तरह टिक, कुछ इस तरह टिक कर देंगे तो आपका वो क्वेश्चन काउंट नहीं होगा और उसमें आपकी माइनस मार्किंग भी कर दी जाएगी। ओके गाइस, अब यहाँ पर मेन पॉइंट ये याद रखना है। देखिए मान लीजिए कोई क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है, अभी आपको क्लियर नहीं है, तो मान लीजिए जैसे सातवें का आपको नहीं पता तो सातवां उतने टाइम आपको छोड़ देना है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाना है, क्योंकि यदि आप लगा देंगे और वो आपका गलत हो गया और तो यहाँ पर आप उसको सही नहीं कर पाएंगे, एक ही बार होगा। यही दोस्तों ऑफलाइन का यहाँ पर मेन दोस्तों कह सकते हैं कि यहाँ पर एक प्रॉब्लम होती है कि यदि आपने एक बार OMR sheet में इस तरह ब्लैक कर दिया उसके बाद आप उस विकल्प को राइट नहीं कर पाएंगे। ये चीज़ आप याद रखिएगा। एक क्वेश्चन में एक ही टिक लगाइएगा, यदि आप दो टिक लगाएंगे तो आपका क्वेश्चन काउंट नहीं होगा। अब देखिए प्रत्येक क्वेश्चन आपका चार नंबर का होता है और देखिए प्रत्येक क्वेश्चन चार नंबर का, क्वेश्चन कितने होते हैं हंड्रेड, तो कितने का पूर्णांक हो जाएगा चार सौ का। अब मान लीजिए आपने चार सौ में मान लीजिए आपने मान लेते हैं कि साठ क्वेश्चन किए, साठ क्वेश्चन में कितने नंबर बने आपके दो सौ चालीस नंबर बने। अब साठ क्वेश्चन में आपके दो सौ चालीस नंबर होने चाहिए, लेकिन आपने क्या किया कुछ गलत कर दिए। मान लीजिए आपके पाँच क्वेश्चन गलत हो गए तो यहाँ पर आपके पाँच नंबर कट जाएंगे, तो आपके कितने बचेंगे दो सौ पैंतीस बचेंगे। और उसके बाद जो आपने पाँच क्वेश्चन गलत किए हैं, पाँच इंटू चार बीस नंबर आपके ये भी कट जाएंगे, तो कितने बचेंगे पाँच, तीन में दो जाएगा एक दो, तो दो सौ पंद्रह नंबर आपके बचेंगे। मतलब कि आपने साठ किए थे तो साठ के टोटल नंबर कितने बनने चाहिए थे दो सौ चालीस, लेकिन उसमें हुआ क्या कि आपके पाँच गलत हुए, तो पहले पाँच गलत हुए तो उनको माइनस मार्किंग होगी, तो उनकी हम लोग यहाँ पर माइनस मार्किंग करके हटा देंगे, तो कितना बचेगा यहाँ पर आपका दो सौ पैंतीस बचेगा। अब दो सौ पैंतीस में अब पाँच क्वेश्चन थे, प्रत्येक चार नंबर का आता है, तो ये भी आपका कटेगा, तो बीस और कट जाएगा, बचेगा आपका दो सौ पंद्रह। तो इस तरह दोस्तों ये आपको OMR sheet पूरी भर देनी होती है। किसी भी विकल्प में आपको छेड़खानी नहीं करनी कि आपने इधर ए लगा दिया, आगे जाके डी पर भी लगा दिया, तो इस तरह की छेड़खानी आपको नहीं करनी। बिल्कुल इस बात को दोस्तों ध्यान रखिएगा। देखिए यहाँ पर लिखा भी हुआ है, यदि आप इस तरह भरेंगे तब भी आपका रॉन्ग माना जाएगा, इस तरह भरेंगे तब भी आपका रॉन्ग, यदि आप आधा भरेंगे तब भी आपका रॉन्ग माना जाएगा, यदि आप चौकोर चौकोर भर देंगे तब भी आपका रॉन्ग माना जाएगा। पूरा आपको ब्लैक कर देना है इस तरह जैसे कि यहाँ पर ये लगा हुआ है। तो I hope आप समझ गए होंगे कैसे आपको OMR sheet आपको भरनी होती है। यदि आपको OMR sheet से लेकर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप नीचे comment box में कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए गाइस फिलहाल इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।